सुहां जी दोस्तों कैसे हो आप सब मेरा नामे लवनीश चोहान और आज मैं आपके लिए लेकर आगया हूँ हुंडाई की बहुती बढ़िया पेट्रोल में आटोमेटिक गाड़ी वो भी SUV सेग्मेंट की तो इंटीर देखके तो आपका आइडिया लगी रहा होगा कि मैं कौन सी गाड़ी की आज बात करने वाल हूँ तो चलिए बिना किसी देरी की चल्दी से करते हैं वीडियो को स्टार्ट सबसे पहले आपको दिखाऊंगा मैं गाड़ी का ओवर व्यू फिर हम करेंगे गाड़ लूँ करते हैं शो चल्दी से करते हैं झाल झाल जी दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आ गया हूं हुंडाई की ऑटमेटिक गाड़ी क्रेटा वो भी 2019 मोडल जी हां दोस्तों आज मैं आपके लिए एक SUV सेगमेंट की बहुती बढ़िया पेटरोल गाड़ी लेकर आ चुका हूं तो चलिए जल्दी से करते हैं इसका दिखाने का तरीका थोड़ा सा अलग है बकिलोग क्या करते हैं सरफ गाड़ी बेचते लेकिन मैं दिखाता हूं कि गाड़ी एकसिदेंटल है या नहीं है और गाड़ी आपके लिए ठीक है या नहीं है तो यह देखिए सबसे पहले आप चेक करिए इसकी सिल्स एकदम प्र पाइटो कर रहा हूं खीशने के लेकिन नीचे नहीं आ रही दैट मिस अभी तक ओपन नहीं हुई है तो यह इस से पता चलते कि यह सारी जो पीस है यह सारे अभी तक ओल ओरिजिनल है एक दम देखिए यह वाली थोड़ी सी आ रही है तो यह दिखा देता हूं मैं आपको अब मैं दिखाता हूं आपको गाड़ी का एक बार रियर प्रोफाइल तो एक बार आप रियर से गाड़ी की स्टेंडिंग चेक करिए बहुत ही प्यारी बहुत ही बढ़िया गाड़ी है यह और सबसे में खास बात है कि टॉप मॉडल है यह संरूफ वाला तो अब मैं कर सकते हैं इसका बूट स्पेस काफी अच्छा बूट स्पेस इस गाड़ी में आ जाता है यहाँ पर देखें कि किस तरह का कोई चापी पाने नहीं लगा हूँ यहाँ से पीस जो इसका गाड़ी का साथ का है यहां से भी अगर जब चेक करोगे तो यह भी एकदम ऑल गाड़ी की पंचीज एकदम प्रॉपर है एकदम नीटन क्लीन वेल मेंटेंड गाड़ी है यह तो अब मैं कर देता हूँ इसकी बूट का बंद तो एक बर आप यहां से लेफ्ट साइड से इसकी प्रफाइल चेक करिए गाड़ी की जो गाड़ी की स्टेंडिंग है बहुत इसकी बहुत है कि इतना टाइट है पिलर यह एकदम खुल नहीं रहा है क्योंकि यह से एकदम प्रॉपर कर रख्या है तो अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका अगले वाला डोर एज़िटी जो पन करके तो यह देख सकते है आप नेक्स डोर भी इसका इसकी भी सील से एक हादूं का तो इसका फायदा नहीं है तो यह लिजी यह कर दिया मैंने अब इसको बंद अब मैं दिखाता हूँ आपको एज़िटीज बॉनट ओपन करके गाड़ी का तो दोस्तो गाड़ी का बॉनट मैंने ओपन कर दिया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एकदम सील्ड है इंजन किसी तरह का कोई यहाँ पर रिवर्क नहीं है आप यह देख सकते हैं पेट्रोल इंजन इस गाड़ी में आ जाता है एपरेंस मैं आपको इसकी चेक कर आता है बत्तत हैं गाड़ी काड़ी का कुई जाता है इंजन है एकदम सील्ड है इंजन है से में खास बात इस गाड़ी के है कि गाड़ी की चली है सिरफ और सिरफ 45,000 किलोमीटर वो भी एजेंसी रिकॉर्ड के साथ जी हाँ दोस्तों सिरफ 45,000 गाड़ी चली है और वो भी सारा एजेंसी रिकॉर्ड मेंटेंड है गाड़ी का तो जो भी मेरे दोस्त पेट्रोल में आ अगजरी और बढ़िया गाड़ी तो दोस्तों आब हम बात करते हैं इस गाड़ी के सबसे में चीज वो है इस गाड़ी की डिटेल्स तो ये गाड़ी अपनी 2019 मॉडल है फर्स्ट ओनर है चंडिगर लोकल नंबर है आप देखी पा रहे होंगे गाड़ी की कंडिशन एकड़म अल ओरिजिनल है फर्स्ट ओनर गाड़ी है और गाड़ी चलिए सिरफ और सिरफ 45,000 किलोमेटर वो भी एजेंसी रिकॉर्ड के साथ जी हां दोस्तों सिरफ 45,000 चलिए गाड़ी और सारा एजेंसी रिकॉर्ड गाड़ी का मेंटेंड है सारी सर्विस इस गाड़ी की एजेंस तक सब कुछ एकदम बड़ी है कंडिशन का है गाड़ी का गाड़ी की सर्विस भी अभी करवा रखी है आपको किस तरह कोगी खर्चा नहीं करना पड़ेगा गाड़ी का आपने सरफ गाड़ी है पैटरोल डलवान है और गाड़ी सिर्फ चलानी है तो अब हम बात करते हैं गाड़ी के डिमांड की तो आपने देखा होगा मार्केट में 19 मोडल टॉप मोडल गाड़ी काफी अलग अलग तरीके से लोग इसकी डिमांड करते हैं लेकिन मैं जो इस गाड़ी के डिमांड करूँगा वो करूँगा सिरफ और सिरफ 12 लाक रुपे जी हाँ दोस्तों ये कोई फाइनल प्राइज नहीं है ये मैंने सिरफ आपको डिमांड बताईए गाड़ी की बाकी आप गाड़ी देखिए आए गाड़ी पसंद करिए गाड़ी चला के देखिए फिर जो भी रेट होगा इसका मैं बड़िय से बड़िय आपको करवा के दूँँगा और एक अच्छी रेट में एक अच्छी गाड़ी आपको दूँगा क्योंगी गाड़ी आपने देखी चुके हैं किस तरह कोई खर्चा नहीं है गाड़ी में एक एक पीस मैंने गाड़ी का दिखाया है कोई पीस गाड़ी का पेंट कोई पीस गाड़ी का रिपेर बिलकुल भी नहीं है सारी एकदम all original गाड़ी है तो चलिए अब इस वीडियो करता हूँ यहीं पे खतम मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में एक और बहुती बढ़िया गाड़ी के साथ